Hello guys, welcome to Studywithkingproduction. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग speedy current अफ़ेयर के न्यू मैगजीन को लेकर के आया हूं आप लोगों के सामने, और ये अक्टूबर 2018 से अगस्त 2019 तक के करंट अफेयर इसमें सम्मिलित किए गए हैं और आप लोगों के डिमांड पर ही ये इसे बनाया जा रहा है ताकि आप लोग जैसा कि बोले थे कि सर अपडेट कीजिए पूरे करंट अफेयर के सेशन को। इससे पहले मैंने जुलाई से जून तक के करंट अफेयर को पढ़ाया था। अब यहाँ पर मैं आपको पूरे अक्टूबर 2018 से अगस्त 2019 तक के करंट अफेयर यहाँ पर आपको डिस्कस किए जाएंगे ऑन योर डिमांड। तो गाइज ये पहला पार्ट है और ये जो सीरीज़ बनेगा ये 7 पार्टों में बनेगा। तो गाइज इस MCQ को जरूर देख लीजिए एग्जाम से पहले और आप अच्छा स्कोर कर पाइएगा, ये गारंटी है मेरा। तो चलिए गाइज शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर देगा ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ वैसे आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आपको खोजने की जरूरत नहीं पड़े। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो गाइस एक लाइक जरूर करके जाइएगा और जितने भी आपके स्टडी ग्रुप है वहाँ पर इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद इस वीडियो का लाभ उठा सके। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, निर्वाचन आयोग द्वारा गठित उमेश सिंह कमेटी ने 10 जनवरी 2019 को जन प्रतिनिधित्व कानून 1951 की धारा 126 पर अपनी रिपोर्ट सौंपी है। जन प्रतिनिधित्व कानून जो है 1951 की जो धारा है 126, इसमें क्या प्रावधान है? तो प्रतिनिधित्व कानून जो है 1951 की जो धारा है 126, इसमें जो प्रावधान है, इसका प्रावधान क्या है? चुनाव से पूर्व जो है 48 घंटों के दौरान चुनाव प्रसार पर रोक लगाना इस धारा का प्रावधान है। नेक्स्ट है, किस शहर में सैनिटरी पैड की सबसे लंबी लाइन बना करके 9 जनवरी 2019 को विश्व रिकॉर्ड बनाकर गिनीज बुक में नाम दर्ज किया है? तो किस शहर ने सैनिटरी पैड को बना करके सबसे लंबी लाइन बना करके 9 जनवरी 2019 को रिकॉर्ड बनाया है और यह रिकॉर्ड जो है गिनीज बुक में दर्ज किया गया है? तो बेंगलुरु शहर ने यह काम किया है। नेक्स्ट है, किस विषय पर 9 जनवरी 2019 को नई दिल्ली में रायसीना डायलॉग पर आयोजन किया गया है? तो रायसीना डायलॉग का आयोजन किया गया था किस विषय पर, जो कि यह किया गया था 9 जनवरी 2019 को नई दिल्ली में। तो यह किया गया था विदेश नीति चुनौतियों पर। विदेश नीति चुनौतियों पर रायसीना डायलॉग का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट है, जीएसटी परिषद ने 10 जनवरी 2019 को पूर्वोत्तर राज्यों को छोड़कर देश के शेष भागों के लिए जीएसटी छूट सीमा बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो जीएसटी छूट सीमा बढ़ा करके जो यह कर दिया है 40 लाख रुपए। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने 10 जनवरी 2019 को किन तीन जगहों पर नए एम्स की स्थापना की मंजूरी प्रदान किया है? केंद्र सरकार ने 10 जनवरी 2019 को जो है किन तीन जगहों पर नए एम्स की स्थापना की मंजूरी दिया है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सांबा, राजकोट और अवंतीपुरा जो जगह है यहीं पर तीन जगहों की स्थापना किया जाएगा, नए एम्स की स्थापना किया जाएगा। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने 10 जनवरी 2019 को किस देश के एक साथ उन्नत मॉडल खिलाड़ी यानी कि एडवांस मॉडल सिंगल विंडो के विकास पर सहमति पत्र को स्वीकृति दी है? केंद्र सरकार ने 10 जनवरी 2019 को जो है जापान के साथ, जापान देश के साथ उन्नत मॉडल एक खिड़की विकास पर सहमति पत्र की स्वीकृति दिया है केंद्र सरकार ने जापान देश के साथ। नेक्स्ट है, 10 जनवरी 2019 को सिडकॉप नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। यह किन दो देशों के बीच डिजिटल सहयोग प्लाजा है? तो सिडकॉप जो है यह किन दो देशों के बीच जो है डिजिटल सहयोग प्लाजा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत और चीन के बीच जो है यह डिजिटल सहयोग का प्लाजा है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस जगह पर 10 जनवरी 2019 को संस्कृत कुंभ आरंभ हुआ है? तो 10 जनवरी 2019 को संस्कृत कुंभ आरंभ हुआ है, तो यह हुआ है प्रयागराज में संस्कृत कुंभ आरंभ हुआ है, जो कि इलाहाबाद इसका नाम है, अभी इसका नाम प्रयागराज कर दिया गया है इलाहाबाद का, और यहीं पर सांस्कृतिक कुंभ आरंभ हुआ है 10 जनवरी 2019 को। नेक्स्ट है, फेलिक्स त्शिसेकेदी किस देश के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं? तो फेलिक्स त्शिसेकेदी जो है यह जो हुए हैं निर्वाचित हुए हैं कांगो देश के राष्ट्रपति के रूप में। नेक्स्ट है, 10 जनवरी 2019 को वैश्विक कौशल सम्मेलन जो है 2019 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो वैश्विक कौशल सम्मेलन 2019 का जो आयोजन हुआ है यह हुआ है रांची में। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण 9 जनवरी 2019 को कहाँ आरंभ हुआ है? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो दूसरा संस्करण हुआ 9 जनवरी 2019 को, यह आयोजन हुआ है पुणे शहर में। नेक्स्ट है, 100% स्मार्ट मीटरिंग सॉल्यूशन का क्रियान्वयन करने वाली देश की पहली विद्युत वितरण कंपनी यानी कि डिस्कॉम कौन बन गई है? तो पहली विद्युत वितरण कंपनी जो है डिस्कॉम कौन हो गई है? तो 100% स्मार्ट मीटरिंग सॉल्यूशन का क्रियान्वयन करने वाली देश की पहली वितरण कंपनी यानी कि डिस्कॉम कौन हो गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो यह हो गया है एनडीएमसी यानी कि नई दिल्ली। एनडीएमसी जो है यही हो गई है देश की पहली वितरण कंपनी यानी कि डिस्कॉम बन गई है। नेक्स्ट है, किस परियोजना ने 8 जनवरी 2019 को 24 घंटों में 32,315 क्यूबिक मीटर के कंक्रीट कार्य पूरा कर कर गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में नाम दर्ज कराया है? तो इस परियोजना का नाम क्या है? तो इस परियोजना का जो नाम है इसका नाम है पोलावरम। आंध्र प्रदेश की जो परियोजना है पोलावरम, यही है जो 24 घंटों में 32,315 क्यूबिक मीटर में कंक्रीट का कार्य पूरा करके गिनीज वर्ल्ड बुक में अपना नाम दर्ज करवाया है। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक ने 8 जनवरी 2019 को किसकी अध्यक्षता में डिजिटल भुगतान प्रणाली की मजबूती के लिए उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया है?
तो भारतीय रिजर्व बैंक ने 8 जनवरी 2019 को जो है नंदन नीलेकणी की अध्यक्षता में डिजिटल भुगतान प्रणाली की मजबूती के लिए उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंदन नीलेकानी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नंदन नीलेकानी की अध्यक्षता में यह भुगतान किया गया है। नेक्स्ट है विश्व आर्थिक मंच की जो है future of consumption in fast growth consumer market India report के अनुसार जो है किस साल तक भारत जो है विश्व का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता बाजार बन जाएगा? तो भारत जो है तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता बाजार बन जाएगा। यह कब तक होगा? तो यह होगा 2030 तक। और यह जो रिपोर्ट जारी किया है यह कौन किया है? विश्व आर्थिक मंच जो है इन्होंने ही एक रिपोर्ट जारी किया है जिसमें future of consumption in fast growth consumer market India का रिपोर्ट है यह। इसमें जो है भारत जो है तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता देश बन जाएगा 2030 तक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने ट्विटर के सहयोग से 9 जनवरी 2019 को वेब वंडर वुमेन अभियान का शुभारंभ किया है? तो वेब वंडर वुमेन अभियान का शुभारंभ किया है, यह किया है केंद्रीय महिला एवं विकास मंत्रालय ने। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने वेब वंडर वुमेन अभियान का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट है, केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने ग्लैंडर्स रोग के लिए एलिजा किट जारी किया है। तो ग्लैंडर्स जो है निम्नलिखित में से किसका रोग है? तो ग्लैंडर जो रोग है वह किसका रोग है? तो यह है घोड़ा का रोग है एक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है बर्खोल्डेरिया मलाई नामक जीवाणु से उत्पन्न होता है? तो बर्खोल्डेरिया मलाई नामक जो रोग है यह उत्पन्न होता है गैल्डर्स से, गैल्डर्स के जीवाणु से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है, पूर्वोत्तर सर्किट का विकास उमियम यानी कि लोक व्यू स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत किस राज्य की पहली परियोजना है? तो पूर्वोत्तर सर्किट का विकास उमियम जो है यानी कि लेक व्यू स्वदेशी दर्शन स्कीम के तहत जो है यह परियोजना जो है पहली परियोजना है किस राज्य का? तो यह परियोजना जो है मेघालय राज्य का पहली परियोजना है। नेक्स्ट है, जलियम खल्लीजाद। जलियम खल्लीजाद जो है किस देश के अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के विशेष दूत हैं? तो जलियम खलियाद जो है अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के विशेष दूत है, यह किस देश के हैं? तो यह जो है अफगानिस्तान देश के हैं। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने 8 जनवरी 2019 को किस राज्य की चूटियां, मोटोक, मोरान, कोच रायबोंसी, ताई अहोम समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा असम राज्य ने ये चुटिया, मोटोक, मोरान, कोच रायबोसी, ताई अहोम समुदाय के जो जनजाति हैं इसको अनुसूचित जनजाति में दर्जा दिया है केंद्र सरकार ने। नेक्स्ट है, सब्यसाची भट्टाचार्य जिनका हाल ही में देहांत हो गया वो क्या थे?
सब्यसाची भट्टाचार्य जिनका हाल ही में देहांत हो गया, वह एक जो थे इतिहासकार थे, सब्यसाची भट्टाचार्य। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के किन लोगों को 10% आरक्षण देने की घोषणा किया है? तो केंद्र सरकार ने सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग जो हैं उन लोगों को, किन लोगों को दिया है 10% आरक्षण देने का घोषणा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिनकी वार्षिक आय जो है 8 लाख रुपए से कम हो और जिनका पास जो है 5 एकड़ से कम जमीन हो, इसी को 10% का आरक्षण दिया जाएगा, जो कि सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोग हैं। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने आईएनएस कोहासा में एक नया एयरबेस बनाया है, यह कहाँ स्थित है? तो भारतीय नौसेना ने आईएनएस कोहासा में एक नया एयरबेस बनाया है, यह जो है पोर्ट ब्लेयर के नज़दीक जो है यह स्थित है, पोर्ट ब्लेयर के नज़दीक स्थित है। नेक्स्ट है, एन्ना सोलबर्ग जो जनवरी 2019 में प्रथम सप्ताह में भारत आई थी, वो किस देश की प्रधानमंत्री हैं? तो एन्ना सोलबर्ग जो है किस देश की प्रधानमंत्री हैं जो कि प्रथम सप्ताह में भारत आई थी जनवरी में? तो यह जो एक है नॉर्वे के प्रधानमंत्री हैं एन्ना सोलबर्ग। एन्ना सोलबर्ग जो है नॉर्वे के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने 8 जनवरी 2019 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री का पदभार ग्रहण किया है? तो निम्नलिखित में से कौन जो है ये चार में से जो कि 8 जनवरी 2019 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री का पदभार ग्रहण किया है? तो इनका नाम है गीता गोपीनाथ, जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री का पदभार ग्रहण किया है 8 जनवरी 2019 को। नेक्स्ट है, लोकसभा द्वारा 8 जनवरी 2019 को पारित जो है नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 में संबंधित जो है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो 8 जनवरी 2019 को जो पारित किया गया था नागरिकता विधेयक 2019, इससे संबंधित जो कथन दिए हुए हैं ये तीन कथन, इस पर विचार करने के लिए कहा जा रहा है। तो पहला कथन क्या है, इसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अवैध प्रवासी को भारत की नागरिकता देने का प्रावधान है। दूसरा कथन क्या है, इसमें केवल हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई अल्पसंख्यक अवैध प्रवासियों को भारत की नागरिकता देने का प्रावधान है। नेक्स्ट है, तीन देशों के छह अल्पसंख्यकों के लिए भारत की नागरिकता प्राप्ति के लिए भारत में निकाय करने की न्यूनतम 12 वर्ष की आवश्यकता को घटा करके 7 वर्ष कर दिया गया है। तो उपरोक्त कथनों में से कौन सा सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1, 2, 3, ये जो कथन है ये तीनों कथन क्या है सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने 7 जनवरी 2019 को विश्व बैंक के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दे दिया है? तो 7 जनवरी 2019 को वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष के पद से त्यागपत्र किसने दे दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिम योंग किम जो है, इन्होंने ही त्यागपत्र दे दिया है वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष के पद से।
नेक्स्ट है, गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2019 में किस फिल्म को विदेशी भाषा की सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिलती है? तो गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जो हुआ 2019 का, इसमें जो है किस फिल्म को विदेशी भाषा की सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रोमा जो फिल्म था, इसको ही विदेशी भाषा का सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलिया में खेले गए भारत ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज 2018-19 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है, ऑस्ट्रेलियाई भूमि पर पहली बार भारत ने टेस्ट सीरीज जीता है। दूसरा कथन क्या है, ऑस्ट्रेलिया ने टेस्ट सीरीज जीतने वाले विराट कोहली प्रथम भारतीय कैप्टन हैं। तीसरा कथन क्या है, ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट सीरीज जीतने वाले विराट कोहली प्रथम एशियाई कैप्टन हैं। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये तीनों कथन जो है यह सत्य है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलिया में खेले गए भारत ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज 2018-19 में किसे मैन ऑफ द सीरीज खिताब मिला है? तो ऑस्ट्रेलिया में जो खेला गया था भारत ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज 2018-19 में, यह किसे मैन ऑफ द सीरीज का खिताब मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चेतेश्वर पुजारा को। चेतेश्वर पुजारा को मैन ऑफ द सीरीज मिला है। नेक्स्ट है, वित्त वर्ष 2018-19 के प्रथम अग्रिम अनुमान के अनुसार भारत में 2018-19 में चालू मूल्य पर प्रति व्यक्ति विशुद्ध राष्ट्रीय आय यानी कि per capital net national income कितना अनुमानित है? तो पर कैपिटल नेट जो नेशनल इनकम है यह कितना अनुमानित किया गया है? तो यह अनुमानित किया गया है एक लाख पच्चीस हजार तीन सौ संतानवे रुपये प्रति व्यक्ति नेट नेशनल इनकम है। प्रति व्यक्ति विशुद्ध राष्ट्रीय आय जो है यह कितना है? एक लाख पच्चीस हजार तीन सौ संतानवे रुपये। नेक्स्ट है, सुल्तान मोहम्मद फाइव ने 6 जनवरी 2019 को किस देश के सम्राट के पद से त्याग दे दिया है? तो सुल्तान मोहम्मद जो फाइव है, इन्होंने 6 जनवरी 2019 को मलेशिया देश के सम्राट के पद से त्यागपत्र दे दिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मलेशिया। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक के डेटा के अनुसार सितंबर 2018 तक भारत में बैंक एटीएम की संख्या कितनी थी? तो सितंबर 2018 तक जो है बैंक का जो एटीएम है उसका संख्या कितना था? तो इसका जो संख्या था यह था दो लाख इक्कीस हजार चार सौ बिरानवे एटीएम की संख्या थी। नेक्स्ट है, इटली के शोधकर्ताओं ने रक्तचाप कम करने के लिए स्पिरुलिना नामक जो है सुपर फूड की भूमिका की पहचान किया है। तो स्पिरुलिना जो है इसका निर्माण किससे किया जाता है? तो स्पिरुलिना जो है इसका निर्माण जो है शैवाल से किया जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में खबरों में रहे ओपन एकरेज लाइसेंसिंग प्रोग्राम जो है ओ ए ए एल पी एवं नेशनल डेटा रिपोजिटरी जो है एन डी आर का संबंध निम्नलिखित से किससे है?
हाल ही में जो खबर में रहे थे ओपन एकरेज लाइसेंसिंग प्रोग्राम और नेशनल डेटा रिपोजिटरी जो है, इसका संबंध जो है किससे है? तो इसका संबंध जो है हाइड्रोकार्बन क्षेत्र के वितरण से है। नेक्स्ट है, असम समझौता के क्लास छः के क्रियान्वयन के लिए किसकी अध्यक्षता में नौ सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है? तो असम समझौते के क्लास सिक्स के क्रियान्वयन के लिए जो है किसकी अध्यक्षता में एक नौ सैनिक नौ सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है, किसकी अध्यक्षता में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्री एम पी बेज बरुआ के अध्यक्षता में किया गया है। तो श्री एम पी बेज बरुआ के अध्यक्षता में नौ सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है। नेक्स्ट है, एक सौ छब्बीस भारतीय विज्ञान कांग्रेस के दौरान जो है पाँच जनवरी दो हज़ार उन्नीस को मेटल मैग्ना मेटल मैग्ना का अनावरण किया गया। तो मेटल मैग्ना क्या है? तो मेटल मैग्ना जो है एक रॉबर्ट संरचना है। नेक्स्ट है, असम समझौता व किसके क्लास छः के संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो असम समझौता और इसके जो क्लास सिक्स है इसके संबंध में निम्नलिखित कथन दिए हुए हैं। तो पहला कथन दिया हुआ है, असम समझौता पर वर्ष उन्नीस सौ पचासी में नई दिल्ली में हस्ताक्षर हुआ था। दूसरा कथन है, क्लास छः के सभी अवैध प्रवासियों को असम से निर्वासित करने का प्रावधान है। तो उपर्युक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक और दो जो कथन है दोनों कथन जो है सत्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने पाँच जनवरी दो हज़ार उन्नीस को जलंधर के लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में महिला विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया है? तो लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में महिला विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया है, का नाम है कपड़ा मंत्री श्रीमती स्मृति ईरानी। इन्होंने लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के महिला विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया है पाँच जनवरी दो हज़ार उन्नीस को। नेक्स्ट है, दिसंबर दो हज़ार अठारह से जनवरी दो हज़ार उन्नीस में कौन सा राज्य जो है चालीस दिनों की चिलाई कला नामक भीषण ठंड का सामना किया है? तो दिसंबर दो हज़ार अठारह से जनवरी दो हज़ार उन्नीस में जो है कौन सा राज्य जो है चालीस दिनों की चिलाई कला नामक जो है भीषण ठंड का सामना किया? तो इस राज्य का नाम है जम्मू कश्मीर, जिन्होंने चिलाई कला का एक भीषण ठंड का सामना किया है। नेक्स्ट है, फ्यूजिटिव इकोनॉमिक्स ऑफेंडर्स एक्ट के तहत आर्थिक रूप से भगोड़ा घोषित होने वाला पहला यानी कि प्रथम व्यक्ति कौन है? आर्थिक रूप से भगोड़ा घोषित होने वाला पहला व्यक्ति कौन है, कि प्रथम व्यक्ति कौन है? तो इनका नाम है विजय माल्या, जो फ्यूजिटिव इकोनॉमिक्स ऑफेंड एक्ट के तहत जो है आर्थिक रूप से भगोड़ा घोषित होने वाला प्रथम व्यक्ति है विजय माल्या। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहे भगोड़ा आर्थिक अपराधी एक्ट जो है फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट जो है, जिसका संक्षिप्त रूप क्या है एफ ई ओ ए से संबंधित निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए।
तो पहला कथन क्या है? यह एक्ट 2018 में अस्तित्व में आया। दूसरा कथन है, यह एक्ट ऐसे व्यक्ति को भगोड़ा अपराधी घोषित करने का प्रावधान करता है जिसके खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया हो। तीसरा कथन है, यह एक्ट जो है ऐसे व्यक्ति को भगोड़ा अपराधी घोषित करने का प्रावधान करता है जिसके द्वारा किए गए अपराध जो है 50 करोड़ रुपए से अधिक का हो। तो चौथा जो कथन है, यह एक्ट ऐसे व्यक्ति को भगोड़ा अपराधी घोषित करने का प्रावधान करता है जिसने भारत वापस आने से मना कर दिया हो। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो उपरोक्त में से जो कथन है एक और तीन जो कथन है यही सत्य है, और ये जो कथन है चार नंबर, ऐसे एक्ट जो है व्यक्तियों को भगोड़ा अपराधी घोषित करने का प्रावधान करता है जिसे भारत वापस आने से मना कर दिया हो, यह कथन जो है गलत है, चौथा नंबर। और दूसरा नंबर, दूसरा कथन भी गलत है, यानी कि यह एक्ट ऐसे व्यक्ति को भगोड़ा अपराधी घोषित करने का प्रावधान करता है जिसके खिलाफ जो है गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया हो, यानी कि पहला कथन और तीसरा कथन सत्य है और दूसरा चौथा कथन गलत है। तो पहला कथन क्या था? यह एक्ट दो हज़ार अठारह में अस्तित्व में आया था। और तीसरा कथन क्या था? यह एक्ट ऐसे व्यक्ति को भगोड़ा अपराधी घोषित करने का प्रावधान करता है जिसके द्वारा किए गए अपराध जो है पचास करोड़ रुपए से अधिक हो। तो इसी के तहत जो है विजय माल्या को भगोड़ा आर्थिक अपराधी एक्ट के तहत जो है भगोड़ा घोषित कर दिया गया है। नेक्स्ट है, वैज्ञानिकों ने कहां पर डायोस्कोरिया इओसेनिक्स यानी कि डायोस्कोरिया इओसेनिक्स जो है नामक एशिया का प्रथम डायोस्कोरिया पत्ता जीवाश्म खोजा है। तो वैज्ञानिकों ने कहां पर खोजा है डायोस्कोरिया पत्ता जीवाश्म को? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह बीकानेर राजस्थान में खोजा गया है। नेक्स्ट है, चीन के चांग ए फोर मिशन से संबंधित निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। जो चीन के चांग ए फोर मिशन है इसे संबंधित निम्नलिखित कथन दिया हुआ है, इस पर विचार करना है। तो पहला कथन दिया हुआ है, चंद्रमा के डार्क साइड पर सफलतापूर्वक उतरने व अन्वेषण करने वाला यह पहला मिशन था। दूसरा कथन क्या है, मिशन का जो रोवर चंद्रमा पर उतरा उसका नाम यूतू यूतू दो था, जो कि चीनी मिथक में चांग ए का पालतू पांडा है। तीसरा कथन है, चंद्रमा के डार्क साइड से संचार संभव नहीं है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक और तीन जो कथन है यह सत्य है और दो नंबर कथन क्या है, यह गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, केवल एक और तीन सही है। नेक्स्ट है, लोकपाल का चयन करने के लिए गठित कमेटी का अध्यक्ष कौन है? तो लोकपाल का चयन करने के लिए गठित कमेटी का जो अध्यक्ष है वो कौन है? तो इनका नाम है न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई। यही जो है लोकपाल का चयन करने के लिए गठित कमेटी का अध्यक्ष है न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई।
नेक्स्ट है, किस राज्य के मेकाला बेंची स्थल से नवपाषाण काल से मेगालिथिक काल के पेट्रोलाइम्स यानी कि पाषाण उत्कृषण के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो यह जो साक्ष्य जो प्राप्त हुआ है यह प्राप्त हुआ है आंध्र प्रदेश से। मेकाला बेंची जो स्थल है यह कहाँ है? आंध्र प्रदेश राज्य में है और यहीं से नवपाषाण काल के मेगालिथिक काल के पेट्राग्लाइफिस का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, यानी कि पाषाण उत्कृषण का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, पंजाब सरकार द्वारा आरंभ की गई तंदुरुस्त पंजाब स्कीम का क्या उद्देश्य है? तो पंजाब सरकार द्वारा आरंभ किया गया था यह तंदुरुस्त पंजाब स्कीम, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका जो उद्देश्य है पंजाब तंदुरुस्त पंजाब का स्कीम जो है इसका उद्देश्य है सरकारी अस्पतालों में निःशुल्क खून उपलब्ध कराना। यही तंदुरुस्त पंजाब का स्कीम है। पंजाब सरकार के द्वारा आरंभ किया गया था यह स्कीम को। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 4 जनवरी 2019 को किस राज्य में मोरे नामक इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट का उद्घाटन किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में मोरे नामक जो है इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया है मणिपुर राज्य में। नेक्स्ट है, विश्व ब्रेल दिवस किस तिथि को आयोजित किया गया है? तो विश्व ब्रेल दिवस जो है किस तिथि से आयोजित किया गया? तो यह किया गया 4 जनवरी 2019 को, यानी कि 4 जनवरी को हम लोग मनाते हैं विश्व ब्रेल दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, दोलाई थाबी बैराज परियोजना किसका उद्घाटन 4 जनवरी। नेक्स्ट है, दोलाई थाबी बैराज परियोजना जो है किसका उद्घाटन जो है 4 जनवरी 2019 को किया गया, किस राज्य में स्थित है? तो दोलाई थाबी बैराज परियोजना जो है यह किस राज्य में स्थित है? तो यह जो है मणिपुर राज्य में स्थित है दोलाई थाबी बैराज परियोजना, जिसका उद्घाटन किया गया 4 जनवरी 2019 को। नेक्स्ट है, इंडियन पैनोरमा फिल्म फेस्टिवल जो है 4 जनवरी 2019 को कहाँ आरंभ हुआ है? तो इंडियन पैनोरमा फिल्म जो फेस्टिवल है यह 4 जनवरी 2019 को जो आरंभ हुआ, यह कहाँ आरंभ हुआ? तो यह आरंभ हुआ नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, 4 जनवरी 2019 को राष्ट्रीय किशोर वैज्ञानिक सम्मेलन किस जगह आयोजित हुआ है? तो 4 जनवरी 2019 को जो राष्ट्रीय किशोर वैज्ञानिक सम्मेलन है यह आयोजित हुआ है जलंधर में, जलंधर जगह पर आयोजित हुआ है। नेक्स्ट है, भारत के किस काउंसलेट जनरल ने 4 जनवरी 2018 को भगवत गीता के साथ महात्मा गांधी के विचारों पर फोटो प्रदर्शनी आयोजन किया है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत के जो है काउंसलेट जनरल जो है इन्होंने भगवत गीता के साथ महात्मा गांधी के विचारों पर फोटो प्रदर्शनी आयोजन किया। यह किया किस काउंसलेट जनरल ने किया? तो यह किया दुबई के काउंसलेट जनरल ने किया है। तो दुबई के जो काउंसलेट जनरल है इन्होंने भारत के जो है भगवत गीता के साथ महात्मा गांधी के विचारों पर फोटो प्रदर्शनी आयोजन किया और यह किया 4 जनवरी 2018 को। किस देश की रक्षा कंपनी जो है नॉर्निको ने 4 जनवरी 2019 को मदर ऑफ ऑल बम विकसित करने का घोषणा किया है? तो चीन देश की रक्षा कंपनी जो है नॉर्निको ने 4 जनवरी 2019 को मदर ऑफ ऑल बम विकसित करने की घोषणा किया है। नेक्स्ट है चीन का चांग ए फोर नामक अंतरिक्ष यान चंद्रमा के किस क्रेटर पर उतरा है? तो चीन का जो चांग ए फोर नामक जो अंतरिक्ष यान है चंद्रमा के जो है चंद्रमा के जो है वोन कारमान क्रेटर पर उतरा है चांग ए फोर। नेक्स्ट है हाल ही में किस राज्य की महिलाओं की कुल्लू नटी नृत्य प्रदर्शित करती तस्वीर प्रकाशित हुई है? तो कुल्लू नटी जो नृत्य है या तस्वीर जो प्रकाशित हुआ यह किस राज्य से संबंधित है? तो यह जो संबंधित है हिमाचल प्रदेश से संबंधित है कुल्लू नटी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस रोग को क्वानासूर फॉरेस्ट डिजीज यानी कि क्वानासूर फॉरेस्ट डिजीज के नाम से भी जाना जाता है, जिसे दो लोगों की मृत्यु कर्नाटक में हुई है? किस रोग को क्वानासूर फॉरेस्ट डिजीज के नाम से भी जाना जाता है जिसे दो लोगों की मृत्यु कर्नाटक में हो गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मंकी फीवर। मंकी फीवर जो है, मंकी फीवर इसी को हम लोग बोलते हैं क्यानासूर फॉरेस्ट डिजीज। इसको भी हम लोग जानते हैं मंकी फीवर को क्यानासूर फॉरेस्ट डिजीज के नाम से जानते हैं, और जिससे क्या है कर्नाटक में दो लोगों की मृत्यु हो गई है। नेक्स्ट है भारतीय क्रिकेट टीम को कड़कनाथ चिकन खाने की सलाह दी गई है। कड़कनाथ चिकन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है इसे काली मासी के नाम से भी जाना जाता है और यह एक जीआई टैग प्राप्त उत्पाद है। दूसरा क्या है, यह छत्तीसगढ़ के बस्तर जिला में ही पाया जाता है। तीसरा कथन है इसमें कोलेस्ट्रॉल एवं वसा की मात्रा कम होती है, जबकि प्रोटीन व लोहे की अपेक्षाकृत जो है लोहा और प्रोटीन जो है अधिक होता है। तो उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो उपरोक्त कथनों में से जो है एक और तीन जो कथन है यह सत्य है और दो नंबर जो कथन है यह गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि केवल एक और तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। मतलब ये काली मासी के नाम से भी जाना जाता है और यह एक जीआई टैग प्राप्त उत्पाद है और इसमें जो है कोलेस्ट्रॉल और वसा की मात्रा कम होती है, जबकि प्रोटीन और लोहे की मात्रा जो है सबसे अधिक होती है।
इसका नाम है कड़कनाथ चिकन। नेक्स्ट है अल्टीमा थूले से संबंधित जो है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है किसी अंतरिक्ष यान द्वारा प्रेक्षण किया गया यह सबसे दूरस्थ व सबसे प्राचीन आकाशीय पिंड है। दूसरा क्या है, इसका प्रेक्षण व चित्र नासा के न्यू होराइजन्स यान ने लिया है। तीसरा कथन है यह आकाशीय पिंड जो है अपनी खुद की परिक्रमा पंद्रह घंटे में पूरा कर लेता है। तो उपयुक्त में से जो कथन है यह कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, दो और तीन, यानी कि तीनों कथन क्या है, सत्य है। मतलब कि यह जो अंतरिक्ष यान है इसका प्रेक्षण के द्वारा यह सबसे दूरस्थ व सबसे प्राचीन आकाशीय पिंड है, यह कथन सत्य है। दूसरा कथन दिया हुआ था इसका प्रेक्षण व चित्र नासा के न्यू होराइजन्स यान ने लिया है, यह भी सत्य है। और तीसरा क्या है, यह आकाशीय पिंड जो है अपनी खुद की परिक्रमा पंद्रह घंटे में पूरा कर लेती है, यह कथन भी सत्य है, यानी कि तीनों कथन सत्य है। तो अल्टीमा थुले से जो तीन कथन दिए हुए थे तीनों कथन सत्य था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, दो और तीन, यानी कि तीनों कथन सत्य है। नेक्स्ट है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस सूचकांक 2019 यानी कि सीसीपीआई 2019 में कौन से देश, दो देश जो है प्रथम और द्वितीय स्थान पर हैं? तो कौन से जो देश है जो प्रथम और द्वितीय स्थान पर हैं क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस सूचकांक 2019 में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वीडन और मोरक्को। स्वीडन और मोरक्को जो है प्रथम और द्वितीय स्थान पर है, यानी कि स्वीडन प्रथम स्थान पर और मोरक्को जो है द्वितीय स्थान पर है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस सूचकांक 2019 में। नेक्स्ट है एक सौ छवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी लुधियाना में आयोजित इस कांग्रेस का उद्घाटन जो है प्रधानमंत्री ने किया है। दूसरा कथन है इसका शुभारंभ तीन जनवरी 2019 को हुआ था। तीसरा जो कथन है इसकी थीम है भावी भारत यानी कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी। भावी भारत, भावी भारत और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी इसका थीम है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल दो और जो तीन है यही दोनों सत्य हैं, तीसरा कथन जो है यह सत्य नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल दो और तीन। नेक्स्ट है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम जो है यानी कि एमएसएमई सेक्टर के पुनरुद्धार की दीर्घकालीन समाधान के लिए दीर्घकालीन समाधान के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने किसकी अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूके सिन्हा के अध्यक्षता में इस कमेटी का गठन किया गया है एमएसएमई के सेक्टर के पुनरुद्धार के दीर्घकालीन समाधान के लिए। नेक्स्ट है तीन जनवरी 2019 को राज्यसभा में दिए गए उत्तर के मुताबिक भारत में नए परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए जाने हैं। इससे संभवित जो है निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए।
तो तीन जनवरी 2019 को जो है राज्यसभा में दिए गए उत्तर के मुताबिक जो है भारत में नए परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए जाने हैं। इससे संबंधित जो विचार दिया हुआ है इसको युग्म मिलाना है। तो उपयुक्त में से कौन से युग्म सुमेलित हैं, मतलब कि ये चार ऑप्शन दिया हुआ है, कौन सा जो संयुक्त राज्य है यानी कि प्रस्तावित जो है और संयुक्त राज्य दिया हुआ है, प्रस्तावित और संयुक्त राज्य, इसमें कौन सा जो है सुमेलित युग्म है यानी कि जोड़ा है। जो है गोरखपुर और भीमपुर यही सुमेलित है और ये दोनों जो है सुमेलित नहीं है। यानी कि गोरखपुर जो है संयुक्त राज्य जो है हरियाणा है इसका, और भीमपुर जो है मध्य प्रदेश से संयुक्त राज्य है इसका। यानी कि ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। केवल तीन और चार जो है युग्म यानी कि सुमेलित है, यानी कि जोड़ा जो है ये तीन और चार, तीन और चार नंबर जो जोड़ा है यह सही है। नेक्स्ट है जवाहर नवोदय विद्यालय में आत्महत्या की घटनाओं को देखते हुए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है? तो जवाहर नवोदय विद्यालय के आत्महत्या घटनाओं को देखते हुए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर जितेंद्र नागपाल की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है जवाहर नवोदय विद्यालय की आत्महत्या को देखते हुए, आत्महत्या की घटनाओं को देखते हुए डॉक्टर जितेंद्र नागपाल की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। नेक्स्ट है तामू ताइगोन कलेवा सड़क खंड का संबंध किन तीन देशों के 1360 किलोमीटर लंबा त्रिपक्षीय राजमार्ग परियोजना से संबंधित है? तो तामू ताइगोन कलेवा जो सड़क खंड है यह किन तीन देशों का जो त्रिपक्षीय राजमार्ग परियोजना है जो कि 1360 किलोमीटर लंबा है। तो यह जो परियोजना है यह भारत, म्यांमार और थाईलैंड का एक त्रिपक्षीय राजमार्ग परियोजना है। नेक्स्ट है किस देश में तूफान पाबुक के कारण तीन जनवरी 2019 को को फगान व को ताओ द्वीप छोड़कर लोग भाग गए? तो किस देश में यह तूफान आया था पाबुक तूफान, जिसके कारण तीन जनवरी 2019 को का फंगान व काओ ताओ द्वीप छोड़कर लोग भाग गए? तो यह जो तूफान आया था यह आया था थाईलैंड में। पाबुक तूफान जो था यह थाईलैंड में आया था। नेक्स्ट है किस जगह पर स्थित है यह वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो भारत के आने, भारत में आने और भारत से जाने के लिए प्राधिकृत इमिग्रेशन चेक पोस्ट घोषित किया गया है इसे। तो वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है भारत के किस राज्य पर स्थित है, यानी कि कहाँ पर स्थित है? तो यह जो है Veer Savarkar international airport Port Blair में स्थित है।
जहां से भारत में आने और भारत से जाने के लिए जो है प्राधिकृत इमिग्रेशन चेक पोस्ट घोषित किया गया है इसे। नेक्स्ट है, भारत में किस जगह पर 16 घास भूमि पाई जाती है? तो भारत के किस जगह पर जो है 16 घास भूमि पाई जाती है? तो 16 घास भूमि जो है भारत के पश्चिमी घाट पर पाई जाती है। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने 2 जनवरी 2019 को किन तीन बैंकों के एक साथ विलय की मंजूरी दे दी है? तो केंद्र सरकार ने 2 जनवरी 2019 को किन तीन बैंकों को एक साथ विलय की मंजूरी दे दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देना बैंक, विजया बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा। ये तीन बैंक को विलय की मंजूरी दे दिया है केंद्र सरकार ने 2 जनवरी 2019 को। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने 2 जनवरी 2019 को राष्ट्रीय युवा सशक्तिकरण कार्यक्रम योजना को जारी रखने की मंजूरी दी है। इस योजना के लाभार्थी किस समूह के लोग होंगे? तो राष्ट्रीय युवा सशक्तिकरण कार्यक्रम योजना को जारी रखने का मंजूरी दे दिया है केंद्र सरकार ने 2 जनवरी 2019 को। इस योजना के लाभान्वित जो होंगे, किस किस समूह के जो लोग होंगे वो लाभान्वित होंगे इस योजना के तहत? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 14 से जो 29 साल के जो समूह है इसे ही इस योजना के तहत लाभ होगा। नेक्स्ट है, किस देश में डोगोन हंटर्स और फुलावी चारगाहों के बीच संघर्ष में 1 जनवरी 2019 को 37 लोग मारे गए? तो किस देश में हुआ था यह डोगोन हंटर्स व फुलामी फुलानी चारवाहों के बीच जो हुआ था, डोगान हंटर्स व फुलानी चारवाहों के बीच संघर्ष हुआ था और इसमें जो है 1 जनवरी 2019 को 37 लोग मारे गए थे। तो यह जो हुआ था यह हुआ था माली देश में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कमेटियों पर विचार कीजिए। पहला कमेटी है के कस्तूरीरंगन कमेटी, दूसरा है माधव गाडगिल कमेटी। उपरोक्त में से किस किस कमेटी या कमेटियां का संबंध पश्चिमी घाट से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1 और 2, यानी कि दोनों कथन जो है सत्य है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 1 और 2 दोनों। नेक्स्ट है, भारतीय मूल के अमेरिकी जो हैं के पी जॉर्ज ने 1 जनवरी 2019 को अमेरिका के किस पद की शपथ ली है? तो अमेरिका का कौन से पद पर शपथ लिया है के पी जॉर्ज ने? तो ये भारतीय मूल के हैं के पी जॉर्ज और इन्होंने 1 जनवरी 2019 को इन्होंने अमेरिका के फोर्ट बेंड काउंटी के जज के पद पर शपथ ग्रहण किया है के पी जॉर्ज ने। नेक्स्ट है, जैर बोल्सोनारो ने जैर बोल्सोनारो ने 1 जनवरी 2019 को किस देश के राष्ट्रपति पद से शपथ ली है? तो जैर बोल्सोनारो ने 1 जनवरी 2019 को राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण किया और यह इन्होंने लिया है ब्राजील के राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने जैर बोल्सोनारो ने शपथ ग्रहण किया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस जगह पर बोडो संग्रहालय सभाषा एवं सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना की मंजूरी दी गई है? तो किस जगह पर जो है बोडो संग्रहालय सभाषा भाषा एवं सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना की मंजूरी दी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह दिया गया है यह दिया गया है कोंगराझार क्षेत्र में।
कोंगराझार जो जगह है यहीं पर बोडो संग्रहालय सह भाषा एवं सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना की मंजूरी प्रदान की गई है। नेक्स्ट है डिजिटल डिटॉक्स ऐप जो है हाल ही में किस उद्देश्य से विकसित किया गया? तो डिजिटल डिटॉक्स ऐप जो है हाल ही में जो इसका उद्देश्य था, इसका उद्देश्य था क्या? मोबाइल के उपयोग को कम करना डिजिटल डिटॉक्स ऐप का उद्देश्य है, मोबाइल के उपयोग को कम करना। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किन दो देशों ने आधिकारिक रूप से वर्ष 2018 की समाप्ति के साथ यूनेस्को की सदस्यता त्याग दी है? तो किन दो देशों ने आधिकारिक रूप से 2018 में समाप्ति के दौरान वर्ष 2018 के समाप्ति के साथ ही यूनेस्को की सदस्यता का त्याग दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूएसए और इसराइल ने जो है यूनेस्को और इसराइल ने यूनेस्को की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया है वर्ष 2018 के समाप्ति के साथ साथ। नेक्स्ट है किस राज्य में जो है people's empowerment enabling transparency and accountability जो है ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी जो है कैंप यानी कि पीथा, इसको बोलते हैं पीथा, इसका शॉर्ट फॉर्म है P double E T H A पीथा। इसका पूर्ण रूप क्या है? People's empowerment enabling transparency and accountability, इसका पूर्ण रूप है। इसका आयोजन किया गया है, किस राज्य में किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह किया गया उड़ीसा राज्य में। पीथा का जो आयोजन किया गया यह किया गया उड़ीसा राज्य में। नेक्स्ट है किस राज्य सरकार ने 31 दिसंबर 2018 को तेलंगाना के यरतु बंधु स्कीम की तर्ज पर जो है फसल तटस्थ निवेश सहायता स्कीम जो है कृषि कृषक बंधु की शुरुआत किया है? तो कृषि कृषक बंधु का शुरुआत किया है, इसको किया है पश्चिम बंगाल सरकार ने। नेक्स्ट है 31 दिसंबर 2018 को छः और माह के लिए आपसा एक्ट के तहत किस राज्य को अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है? तो 31 दिसंबर 2018 से जो है छः माह और यानी कि एक्सटेंड किया गया है आपसा एक्ट के तहत किस राज्य को अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नागालैंड को अशांत क्षेत्र घोषित कर दिया गया है आपसा एक्ट के तहत। नेक्स्ट है दक्षिण भारत में स्थित लंबा सिंगी ने 31 दिसंबर 2018 को लगभग सात वर्षों के पश्चात शून्य डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया है। यह जो है किस राज्य में स्थित है? तो लंबा सिंगी जो है किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह जो है आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है लंबा सिंगी। नेक्स्ट है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि एएसआई ने वर्ष 2018 में कितने ऐतिहासिक स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा प्रदान किया है? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने वर्ष 2018 के लिए जो है छह ऐतिहासिक स्मारकों को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा प्रदान किया है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने। नेक्स्ट है, शेख हसीना किस कार्यकाल के लिए बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में निर्वाचित हुई हैं? तो शेख हसीना जो है किस कार्यकाल के लिए जो है बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में निर्वाचित हुई हैं? तो इनका जो है शेख हसीना जो है चौथे कार्यकाल के लिए, अपने चौथे कार्यकाल के लिए बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में निर्वाचित हुई हैं शेख हसीना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है विनोद कुमार यादव को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वर्ष 2018 का आईसीसी महिला cricketer of the year Rachael Heyhoe Flint पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो रासेल एहोट फ्लिंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया किन्हें? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्मृति मंधाना को रासेल एहोट फ्लिंट पुरस्कार सम्मानित किया गया आईसीसी महिला क्रिकेट ऑफ द ईयर से। वर्ष 2018 के लिए स्मृति मंधाना को दिया गया यह पुरस्कार। नेक्स्ट है, अल्टिमा थूले जो है हाल ही में खबरों में रहा, यह क्या है? तो अल्टिमा थूले जो है हाल ही में खबरों में रहा था, यह क्या है? यह जो एक है सबसे दूर स्थित आकाशीय पिंड है, सबसे दूर जो स्थित एक आकाशीय पिंड है अल्टिमा थूले। नेक्स्ट है, समाचार पत्रों में दिखने वाला जो है कुइपर बेल्ट क्या है? कुइपर बेल्ट क्या है? समाचार पत्रों में दिखने वाला जो है कुइपर बेल्ट या एक क्या है? तो कुइपर बेल्ट जो है अंतरिक्ष में बर्फीला एक जोन है कुइपर बेल्ट। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस तिथि को DRDO दिवस मनाया गया? तो DRDO दिवस जो मनाया गया यह मनाया जाता है 1 जनवरी 2019 को मनाया गया DRDO दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने 1 जनवरी 2019 को छात्रों के साथ संवाद मंच का शुभारंभ किया है? तो 1 जनवरी 2019 को छात्रों के साथ जो है संवाद मंच का शुभारंभ किया है, यह किया है इसरो ने। छात्रों के साथ जो है संवाद मंच का शुभारंभ किया है इसरो ने 1 जनवरी 2019 को। नेक्स्ट है, मकरविलक्कु त्यौहार जो है, मकरविलक्कु त्यौहार का संबंध निम्नलिखित में से किस मंदिर से है? तो मकरविलक्कु त्यौहार जो है सबरीमाला मंदिर से संबंधित है। नेक्स्ट है, उज्ज्वला सैनिटरी नैपकिन पहल किन तीन कंपनियों द्वारा आरंभ किया गया है? तो उज्ज्वला सैनिटरी नैपकिन पहल जो है किन तीन कंपनियों द्वारा आरंभ किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडियन ऑयल, भारतीय पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम, ये तीनों ने मिल करके आरंभ किया है उज्ज्वला सैनिटरी नैपकिन पहल को। नेक्स्ट है, हाल ही में खबरों में रहने वाला एम ट्रिप्स, एम ट्रिप्स क्या है? तो हाल ही में खबरों में रहने वाला जो है एम ट्रिप्स जो है एक, तो हाल ही में जो खबरों में रहा था एम ट्रिप्स, यह एक जो है, यह एक संरक्षित क्षेत्रों में वन्य जीवों पर नजर रखने वाला प्रणाली है। संरक्षित क्षेत्रों में वन्य जीवों पर नजर रखने वाला एक प्रणाली है, पर नजर रखने वाला प्रणाली है एम स्ट्रिप्स।
नेक्स्ट है तिरुचेनगोदे सांबा। तिरुचेनगोदे सांबा और आयान सांबा निम्नलिखित में से किस फसल का प्रजातियां हैं? तो तिरुचेनगोदे सांबा और आयान सांबा जो है निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजातियां हैं? तो यह एक धान की एक प्रजाति है। नेक्स्ट है वर्ष 2019 जो है चीन किस वर्ष के रूप में मनाएगा? तो 2019 को जो है चीन जो है किस वर्ष के रूप में मनाएगा? तो यह चीन जो मनाएगा शुक्र वर्ष के रूप में मनाएगा। शुक्र वर्ष के रूप में 2000 चीन शुक्र वर्ष के रूप में 2019 को चीन मनाएगा। नेक्स्ट है जुलाई से दिसंबर 2018 के बीच जो है चितवन नेशनल पार्क के 21 गेंडों की मौत हो गई। चितवन नेशनल पार्क किस देश में स्थित है? तो चितवन नेशनल पार्क जो है यह किस देश में स्थित है? तो यह जो है नेपाल में स्थित है चितवन नेशनल पार्क। नेक्स्ट है किस देश में उस्मान नामक तूफान के कारण 30 दिसंबर 2018 को अड़सठ लोगों की मौत हो गई? तो किस देश में उस्मान नामक जो एक तूफान आया था जिसमें 30 दिसंबर 2018 को अड़सठ लोगों की मौत हो गई? तो यह जो उस्मान नामक तूफान है यह आया था फिलीपींस में। फिलीपींस में आया उस्मान नामक एक तूफान और यहीं पर तीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को तीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को अड़सठ लोगों की मौत हो गई थी। नेक्स्ट है भारतीय रेलवे ने किन दो जगहों को जोड़ने के लिए पहला वर्टिकल लिफ्ट बन, पुल बना रहा है? तो वर्टिकल लिफ्ट पुल जो बना रहा है भारतीय रेलवे किन दो जगहों को जोड़ने के लिए बनाया है? तो इसको जो बना रहा है रामेश्वरम और भारतीय मुख्य भूमि को जोड़ने के लिए यह लिफ्ट पुल को बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है जियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के प्रकाशीय एक अध्ययन के अनुसार नीलगिरी और कोडाईकनाल के बीच क्षुद्रग्रह के प्रभाव के कारण एक क्रेटर का निर्माण हुआ था। उस क्रेटर को वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया था? तो उस क्रेटर को जो है वैज्ञानिकों ने कावेरी क्रेटर का नाम दिया था। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिया गया पाँच मिनट और, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दिया गया पाँच मिनट और विचार का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो पाँच मिनट और जो है यह विचार किससे संबंधित है? तो यह है खेलो इंडिया गेम्स से संबंधित है। पाँच मिनट और। नेक्स्ट है प्रवासी भारतीय दिवस 2019 की थीम क्या है? तो प्रवासी भारतीय दिवस 2019 का जो थीम है यह है नए भारत के निर्माण में भारतीय डायस्पोरा की भूमिका। नेक्स्ट है प्राइस वाटर हाउस कूपर्स के अनुसार किस देश को पीछे छोड़कर भारत जो है वर्ष 2019 में विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो जाएगी? तो प्राइस वाटर हाउस कूपर्स के अनुसार जो है किस देश को छोड़ करके भारत जो है 2019 में विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो जाएगी? तो यह हो जाएगा यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम को छोड़ करके विश्व का पांचवा सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था बन जाएगा भारत वर्ष 2019 में।
रक्षा मंत्री जो है निर्मला सीतारमन ने 20 जनवरी 2019 को किस राज्य में भारत का दूसरा रक्षा औद्योगिक गलियारा का उद्घाटन किया है? तो रक्षा मंत्री जो है निर्मला सीतारमन ने 20 जनवरी 2019 को जो है तमिलनाडु राज्य में भारत का दूसरा रक्षा औद्योगिक गलियारा का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट है, भारत के किन दो राज्यों में रक्षा औद्योगिक गलियारा का निर्माण किया जा रहा है? तो भारत के दो राज्य में रक्षा औद्योगिक गलियारा का निर्माण किया जा रहा है, वो दो राज्य कौन कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश। यहीं पर रक्षा औद्योगिक गलियारा का निर्माण किया जा रहा है यही दो राज्यों में। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया गेम्स 2019 में किस राज्य में सर्वाधिक पदक जीता गया है? तो खेलो इंडिया गेम्स ने 2019 में किस राज्य ने सर्वाधिक पदक जीता है? तो इसको जीता है महाराष्ट्र राज्य ने सबसे ज़्यादा पदक को जीता है। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया युवा गेम्स जो है 2018 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो खेलो इंडिया युवा गेम्स जो है 2018 का आयोजन जो हुआ था यह हुआ था पुणे में आयोजित हुआ था।